Hello friends, welcome back to our channel. Friends, जैसा कि आपने लास्ट ब्लॉग में देखा था कि हम रिजॉर्ट पहुंच गए थे और हमें डाउट था कि हमें अभी रूम मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि जो हमारा चेक इन का टाइम है फ्रेंड्स वो है 12 o'clock पे। तो अब हम जाकर देखते हैं अंदर, हम पता करते हैं कि हमें रूम मिल पाएगा या हमें इधर उधर भटकना पड़ेगा 4 to 5 hours के लिए। सो चलिए फ्रेंड्स अंदर चलते हैं।
We are going for safari.
Friends, इन्होंने यहाँ पर बताया कि जो चेक इन है वो 12 बजे के पहले पॉसिबल नहीं हो पाएगी क्योंकि सारे रूम बुक हैं, तो ये भी कुछ नहीं कर सकते। तो हमने प्लान किया है कि यहाँ पर एक कॉमन वॉशरूम है, तो हम रेडी हो जाते हैं। हमने वैसे ब्रश वगैरह कर लिया है, तो अब हम रेडी भी हो जाते हैं अच्छे से। और थोड़ा डिफ़िकल्ट ज़रूर है, लेकिन हम कॉमन वॉशरूम का यूज़ करके रेडी हो जाते हैं, हमने सोचा है। और हम यहाँ पर ना घूमने निकल जाते हैं। यहाँ पर भी आसपास 2 to 3 tourist spot हैं सफारी के अलावा। तो हमने जो ऑटो वाले भैया ने हमें यहाँ तक छोड़ा था उनसे हमने बात की हुई है, तो हम सोच रहे हैं कि उनको अभी कॉल कर लेते हैं। पहले हमने सोचा था हम बाद में जाएंगे, लेकिन जब हमें 5 to 6 our wait ही करना है तो बेटर रहेगा कि हम इस टाइम का सही यूज़ कर लें और आपको यहाँ के अदर टूरिस्ट अट्रैक्शन भी शो कर दें। तो फ्रेंड्स फाइनली अभी 7 बज रहे हैं और हमें चाय मिल गई है। बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी। और जैसा मैंने आपको बताया कि अब हम ना जा रहे हैं टेंपल और म्यूज़ियम। तो हमने ऑटो वाले को बुला लिया है, भैया को, वो बस 10 मिनट में आ जाएंगे और उसके बाद हम टेंपल और म्यूज़ियम के लिए निकल जाएंगे। और हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम 12 बजे तक वापस आ जाएं।
12 बजे तक क्यों?
फिर लंच भी करना है ना, लंच हमारा इंक्लूडेड है फ्रेंड्स।
लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट तीनों इंक्लूडेड है।
हाँ, तो उसको मिस नहीं कर सकते ना जो चीज़ इंक्लूडेड है। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं हमारे ऑटो वाले भैया आ गए हैं और अब हम फ्रेंड्स यहाँ पर जा रहे हैं गार्जिया टेम्पल और म्यूज़ियम। तो जैसा हमने आपको बताया कि हम टाइम का बिल्कुल सही यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। 4 घंटे खाली बैठने से अच्छा है कि हम घूम आए और आपके लिए अच्छा सा व्लॉग बनाए।
हाँ सही बात है। और हम लोग पूरे रेडी भी हो चुके हैं, ऐसी कोई दिक्कत भी नहीं हुई। चाय भी पी ली हमने। अब जाएंगे बीच में कहीं ब्रेकफास्ट के लिए रुकेंगे, फिर हम ना घूमना कंटिन्यू करेंगे। फिर 12 बजे आके फिर हम लोग फिर से थोड़ा सो वो भी लेंगे बीच में, है ना।
अब वैसे लंच भी करना है, इंक्लूडेड है, उसको छोड़ नहीं सकते हैं।
हाँ हाँ, फ्री का क्या, वो तो इंक्लूडेड, लेकिन जो मिल रहा है उसको क्यों छोड़े।
तो फ्रेंड्स चलते हैं अब टेम्पल और आपको सारे व्यूज़ शो करते हैं। कल शाम को स्टेशन भी फिर आप ही छोड़ देना।
ठीक है, बता दो।
हाँ, मैं फ़ोन कर दूंगा आपको।
यहाँ से रात को कितने बजे तक निकल सकते हैं सेफली? हैं?
9 बजे तक।
अच्छा, 9 बजे से निकल सकते हैं? नहीं, पर हम निकल जाएंगे, 8 बजे निकल जाएंगे, स्टेशन पे बैठ जाएंगे 1-2 घंटा। अच्छा, अभी बताओ कि क्या क्या मिल जाएगा?
जी, खाने में मैगी मिल जाएगा, बन मस्का मिल जाएगा, ऑमलेट।
बंद, अच्छा बन मस्का, ठीक है, और मैगी, ऑमलेट तो नहीं, ऑमलेट खाओगे तुम?
हाँ हाँ, ऑमलेट
मेरे को भी गर्मी मन नहीं कर रहा।
नहीं नहीं,
ठीक है, तो मैगी कर दो 2 और बन मस्का।
जी,
तुम खाओगे बन मस्का?
हाँ खा लूँगी।
2।
दो बन मस्का, दो मैगी
हाँ, और मैगी मतलब कैसे बनाओगे, सादी की वो?
जी, वेजिटेबल मसाला मैगी।
हाँ, और भैया चाय जो दोगे ना, चाय भी नया बनाओगे कि बना हुआ है?
हाँ जी, चाय बनेगी तंदूरी चाय।
तो बनेगी ना अभी।
हाँ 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 हाँ,
तो भैया जब चाय बनाओगे ना तो उसमें ना दूध कम पानी ज़्यादा, उल्टा है इसलिए बता रहा हूँ, दूध एकदम कम।
ठीक है जी। हाँ जी,
तो फ्रेंड्स अभी हम जा रहे हैं गर्जिया टेम्पल और अभी हम ना रामनगर से 5 किलोमीटर आगे आ चुके हैं ऑटो से, और अभी हम बैठे हैं रिंगौड़ा में। और अभी हम जिस रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं, बेसिकली आप बोल सकते हो स्ट्रीट फूड हम ट्राई कर रहे हैं, उसका नाम है अल्टीमेट तंदूरी कुल्हड़ चाय। ठीक है, टेस्ट हम आपको चेक करने के बाद बताएंगे। तो हमने क्या क्या ऑर्डर किया, हमने ऑर्डर किए 2 मैगी, 2 कुल्हड़ चाय। वैसे हम चाय पी के आए हैं लेकिन अब दोबारा पी रहे हैं। और हमने 2 ना बंद ऑर्डर किए हैं, ब्रेड बंद जो होते हैं। देखते हैं कैसा है टेस्ट, फिर आपको बताते हैं।
तुमने बंद बोला?
हाँ, क्या बन <laughs> बन या बंद जो भी बोलते हैं, जो ब्रेड का बनता है।
बंद कि बंद?
तो भैया क्या बना रहे हो?
ये तंदूरी चाय है जी, ये यहाँ की फेमस चाय है, अल्टीमेट जी, अल्टीमेट तंदूरी कुल्हड़ चाय के नाम से है, हमारा बोर्ड लगा हुआ है सामने
अच्छा, फेमस तंदूरी चाय।
इसमें आपने ये क्या डाला है?
जी। इसमें कुल्हड़ डले, गरम कुल्हड़, हॉट कुल्हड़ निकाले जाते हैं इसमें से, और उसके बाद उसको इसमें रखा जाता है और नॉर्मली चाय बना के इसे फिर तंदूर किया जाता है स्मोकी फ्लेवर के लिए जी।
अच्छा, स्मोकी फ्लेवर के लिए।
मतलब तंदूर के अंदर अभी कुछ है?
हाँ जी, कुल्हड़ रखे हुए।
अच्छा, कुल्हड़ रखे हुए हैं।
हाँ
अच्छा, आपका न्यूज़ 18 में भी है?
हाँ जी, बोर्ड लगा हुआ है ऊपर, आप देख सकते हैं आगे से, आगे। और न्यूज़ 18 में भी है, 24 में भी है और यूट्यूब पे भी है मेरा। और जी, शुरुआत मैंने ही की जी इसे।
मतलब आपने यहाँ पे रामनगर में आप शुरुआत की हो तंदूरी चाय? अच्छा
और अब तो जी देखा था कि काफ़ी कैंटीन ऐसी चाय की खुलने लग गई हैं।
अच्छा अच्छा
हाँ जी, ये कॉन्सेप्ट नया था जी, हमने लाए पुणे से इसे।
अच्छा
और अब यहाँ पे जो है काफ़ी दुकानें हो गई हैं जो कुल्हड़ चाय बना रहे।
अच्छा। नहीं, मैंने भैया को बोला, ऑटो भैया को, यहाँ सबसे अच्छी चाय मिलती है वहाँ लेके जाओ, तो वो यहीं रोके मेरे को।
अच्छा अच्छा जी, यहाँ पे फेमस है जी, आप किसी से ही पता कर सकते हैं, अल्टीमेट तंदूरी कुल्हड़ चाय।
अच्छा
हाँ जी।
अच्छा अच्छा, सही है सही है भैया।
अच्छा, ये वाला जो न्यूज़ 18 का कोई आया हुआ है, तंदूरी चाय।
Sir ready.
Friends हमारी मैगी भी आ गई, हमारा मस्का बन भी आ गया, हमारी चाय भी आ गई है। और ये प्रॉपर तंदूरी फ्लेवर वाली चाय है, जैसा कि अभी हमने आपको दिखाया।
हाँ फ्रेंड्स गर्म है,
चाय तो गर्म ही होगी ना।
नहीं मतलब कुल्हड़ में छूने में और गर्म है।
और मेरी मैगी ठंडी हो जाएगी, मुझे ठंडी मैगी बिल्कुल पसंद नहीं है। मैगी तो अच्छी बनी है। मैं चाय टेस्ट करी।
इस सच में फ्रेंड्स मैगी तो लाजवाब है,
कैसा है सर टेस्ट?
बढ़िया, एकदम बढ़िया भैया। मैगी बहुत अच्छी ना, नहीं मैगी वाकई बहुत अच्छी है।
और ऐसे ओपन प्लेस में मैगी खाने का और भी मज़ा आता है, नहीं?
फ्रेंड्स बिलीव मी, चाय और मैगी दोनों अल्टीमेट है। अभी तक हमने बंद टेस्ट नहीं किया है, आप ज़रूर यहाँ पर आओ, ठीक है। रिंगाड़ा ना भैया, रिंगाड़ा रामनगर से 5 किलोमीटर दूर।
हाँ जी, रिंगाड़ा।
स्ट्रीट फूड अगर आपको ट्राई करना है तो बेस्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स। मतलब जैसे हमने आपको लैंसडाउन में बोला था कि हमें फूड इतना अच्छा नहीं लगा था, मतलब एवरेज लगा था, कश्मीर में जैसा भी लगा था ना, बहुत अल्टीमेट पराठा गुलमर्ग का, बस उसी से मैं इसको कंपेयर करूंगा यहाँ की मैगी को, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और फ्रेंड्स इस प्लेस की सबसे अच्छी बात क्या है, लोकेशन। मतलब ना आप आस पास मस्त जंगल के व्यू लेते हुए इंजॉय करते रहो, मतलब चारों तरफ सिर्फ ग्रीनरी ग्रीनरी है, आसपास आपको जंगल के व्यू दिख रहे हैं। नो डाउट रोड गई हुई है जिसके कारण आपको हल्ला भी आ रहा होगा ट्रैफिक का, लेकिन वैसे चारों तरफ सिर्फ ग्रीनरी है, तो आप बड़े आराम से यहाँ पर इंजॉय कर सकते हो फूड। अभी तो चलो थोड़ी गर्मी है, लेकिन अगर आप I think अक्टूबर में आओगे तो आप बहुत अच्छी अच्छी, जैसे फिर से बस गई तो मुझे रुकना पड़ा, तो आप अच्छा ठंडा फील करोगे और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। और फ्रेंड्स फाइनली हम बन भी टेस्ट करते हैं, सही है, मतलब मैगी कंपैरिजन में नहीं, बट वैसे अच्छा है, मतलब सही है फ्रेंड्स। वाकई में लास्ट तक जाते जाते ये भी बहुत अच्छा लगने लगा। तो ओवरऑल ना, मतलब यहाँ पर कुछ भी ऐसा हम नेगेटिव बोले ऐसा कुछ भी नहीं है इस प्लेस में। लोकेशन से लेके फूड से लेकर सब कुछ बहुत अच्छा लगा। हमने और भी आइटम है यहाँ पर, आमलेट वगैरह, वो हमने ट्राई नहीं किए हैं, लेकिन जो हमने ट्राई किया है वो बहुत अच्छा है।
हाँ।
220 बोला ना आपने?
हाँ जी।
ये ठीक है, thank you.
Welcome.
Friends जैसे ही हम ब्रेकफास्ट करके निकले हैं ना, हमें यहाँ पर भी ना रिजॉर्ट के बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो ब्रेकफास्ट वाला प्लेस जो हमने आपको बताया और रिजॉर्ट तक अगर आप देखेंगे, हम मंदिर जा रहे हैं तो बहुत सारे रिजॉर्ट के ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। अगर आप चाहें तो आप इस साइड भी जरूर स्टे कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर ना आपकी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन ली जाएगी कोविड प्रोटोकॉल के अंतर्गत। तो आपको फ्रेंड्स ये ध्यान रखना है कि आप किसी भी टूरिस्ट स्पॉट में जाएं, इस तरह से आपको कॉपरेट जरूर करना है, ये हमारी सेफ्टी के लिए ही है।
तो फ्रेंड्स हम लोग पहुंच चुके हैं टेंपल में। आप लोग मेरे पीछे देख सकते हैं, आप लोगों को टेंपल नज़र आ रहा होगा और मेरे पीछे गुंजन नजर <laughs> आ रहे होंगे। और बस हम लोग जा ही रहे हैं और हम लोग थोड़ी बहुत रुके थे, फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करेंगे फिर जाएंगे। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी प्यारे व्यूज़ हैं, नीचे आपको रिवर भी दिखाई दे रही होगी और यहाँ पे रिवर राफ्टिंग का भी ऑप्शन है। तो हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग भी रिवर राफ्टिंग कर लेते हैं, क्या बोलते हो?
फ्रेंड्स यहाँ आके ना ये समझ में आ रहा है कि ये गलत फहमी है लोगों की कि जिम कॉर्बेट में सिर्फ जंगल सफारी है। फ्रेंड्स और भी बहुत कुछ है, आप बाहर निकलिए, आप मज़ा करेंगे। तो फ्रेंड्स हमें प्रसाद मिला है, जिसमें से मैं अपना प्रसाद तो खा चुका हूँ, ये हर्षा का है। एक्चुअल में फ्रेंड्स मुझे ना मंदिर के प्रसाद, गुरुद्वारे के कड़ा प्रसाद बहुत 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 ज़्यादा पसंद है। मुझे ना कंट्रोल नहीं होता, हाथ में आता है लगता है बस खा लूँ। तो हर्षा के प्रसाद में मेरी नज़र है <laughs> लेकिन मैं खा नहीं रहा हूँ। <laughs> ये लो अपना प्रसाद।
ये मेरा पेड़ा है, ये मेरा प्रसाद है। तुम सोच रहे हो कि मैं तुम्हें दे दूं, पर ऐसा होगा नहीं।
<laughs> तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोगों ने बहुत अच्छे से दर्शन कर लिए और यहाँ पर बिल्कुल अभी भीड़ नहीं है कोविड के कारण। तो लोगों ने बताया कि वैसे यहाँ पर ना बहुत लंबी लाइन होती है, एक एक दो दो घंटा लग जाता है दर्शन के लिए। और अभी हमें लगता है कि हम बहुत परफेक्ट टाइम पे आए हैं।
मैं तुम्हें शूट कर रही हूँ, कुछ बोलो। दर्शक इंतजार कर रहे हैं कि तुम कुछ बोलो। तुम्हारा बोलना सबको पसंद है ना, क्योंकि तुम अच्छा बोलते हो। बोलो ना, बोलते क्यों नहीं हो? व्लॉग, यही व्लॉगिंग है तुम्हारी।
तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोग पहुंच गए नदी के पास में और अब हम यहाँ पर एंजॉय करेंगे फॉर 10 मिनट्स ओनली।
हाँ, क्यों 10 मिनट सिर्फ क्यों देने? अगर ज़्यादा अच्छा लगा तो ज़्यादा भी तो रुक सकते हैं।
रुक सकते हैं लेकिन अभी हमें म्यूजियम भी जाना है।
बहुत टाइम है, आज दिन भर हमारे पास टाइम है।
तो फाइनली फ्रेंड्स अब हम टेंपल से वापस जा रहे हैं। फ्रेंड्स मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि अगर आप जिम कॉर्बेट आते हैं, रामनगर में अगर आप स्टे करते हैं तो रामनगर से जस्ट आपको हाफ एन आवर लगेंगे। सिंपल आप ऑटो करिए और आ जाइए। वैसे हम आपको ऑटो का कंप्लीट चार्ज बता देते हैं। वैसे हमारा जो रिजॉर्ट है वो रामनगर से भी 5 किलोमीटर उस तरफ था, टेडा विलेज। तो हमें टोटल 800 रुपये लगे हैं जहाँ पे आना जाना टेम्पल के लिए, और साथ साथ में हम म्यूज़ियम भी जाने वाले जो यहाँ से 4-5 किलोमीटर और आगे है।
हाँ।
तो वैसे आप सिंपल फ्रेंड्स टेम्पल अगर आना चाहते हैं रामनगर से आप मान लीजिए आधा घंटा लगेगा। और फ्रेंड्स आप ज़रूर आइए, सिर्फ सफारी के नाम पे मत आइए Jim Corbett, believe me temple और यहाँ की लोकेशन कुछ ज़्यादा ही अल्टीमेट है। अगर आप टेम्पल आते हैं तो आधा घंटा आपको आने में लगेगा और रामनगर से आप बोल सकते हैं जब आप पहुँचेंगे आधे घंटे के बाद टेम्पल के दर्शन अगर क्राउड रहता है तो आपको 1 घंटा लग जाएगा और साथ में आप रिवर में 1 घंटा एंजॉय कर सकते हैं। तो ओवरऑल आप 3 to 4 hours का टारगेट लेके यहाँ पर आ सकते हैं। सो फ्रेंड्स अब हम बाहर की तरफ चलते हैं और फिर अब हम जाएंगे म्यूज़ियम की तरफ।
क्या नहीं, चिल्लर नहीं, 200 रुपये का नोट है।
नहीं है फ्रेंड, एनर्जी चाहिए अभी,
अभी तो दिन की शुरुआत हुई है।
लेकिन रात भर सोई भी नहीं है ना।
मैं भी नहीं सोई हूँ, मैं तो ऐसे नहीं कह रही। तुम मुझे कहते हो कि मैं ऐसे बोलती हूँ हमेशा, थक गई थक गई।
मैं तो थका ही नहीं हूँ।
अच्छा।
मैं तो क्या है ना, और अच्छे से व्लॉग बना सकूँ, मैं थका नहीं हूँ, मैं और अच्छे से व्लॉग बना सकूँ इसलिए कर रहा हूँ।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा।
क्या है ना, मेन चैनल का हूँ मैं <laughs> ठीक है <laughs> मतलब मैं हूँ मेन, तो मुझे फ्रेश दिखना और अच्छा दिखना बहुत ज़रूरी है चैनल की ग्रोथ के लिए।
हाँ, तुम क्या हो मेन चैनल की?
अगर मैं पॉजिटिव और फ्रेश नहीं दिखूंगा तो फिर आप लोग क्या देखोगे।
अच्छा। हाँ, क्योंकि 80% तो तुम ही दिखते हो ना, क्योंकि मैं तो हमेशा कैमरे के पीछे होती हूँ, क्योंकि तुम मुझे कैमरा पकड़ा के पीछे पीछे घुमाते हो। 80% तो तुम ही दिखते हो।
तो फ्रेंड्स मेरा दिखना, फ्रेश दिखना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं क्या पी रहा हूँ, मैं पी रहा हूँ स्टिंग।
सही बात है, सही बात है, सही बात है।
<laughs> चलिए फ्रेंड्स अब चलते हैं ऑटो में और चलते हैं म्यूज़ियम की तरफ।
हाँ। ओके।
फ्रेंड मंदिर बहुत मज़ा आया, बिलीव मी, मतलब इतनी एक्सपेक्टेशन से हम आए नहीं थे, लेकिन काफ़ी अच्छा प्लेस था।
हाँ। हम्म।
आप ज़रूर आइए अगर आप जिम कॉर्बेट आते हैं सफारी करने के लिए तो।
हाँ, स्पेशली सुबह सुबह, है ना।
दोपहर को मत आइए, 6-7 बजे, 7:30 बजे आ जाइए मैक्सिमम, आप इंजॉय करेंगे।
हाँ।
और देखो फ्रेंड्स वो ना एकदम परफेक्ट समय भी होगा, क्योंकि उसके बाद 9 बजे म्यूजियम खुलता है। तो आप अगर यहाँ 7 बजे तक आ जाते हैं, 1-1.5 घंटा एंजॉय करते हैं, फिर आप म्यूजियम चले जाइए, आपको म्यूजियम भी ओपन मिलेगा।
हाँ,
चलते हैं फ्रेंड्स, म्यूजियम की अगर कोई टिकट होगी तो वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। जैसा हमने ऑटो का आपको बता ही दिया कि हमें 800 रुपये लगा है आना जाना, म्यूजियम सहित, मंदिर प्लस म्यूजियम, वो भी हमारे टेढ़ा विलेज से ना, रामनगर से और कम पड़ता।
और सब हमें ऐसे देख रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं <laughs> आगे पीछे।
फ्रेंड्स बट फ्रेंड्स व्लॉगिंग करनी है तो शर्म छोड़नी पड़ेगी। टिकट उसके लिए है क्या मतलब?
ये जंगल के बारे में है उसमें।
म्यूजियम के लिए, वाइल्ड लाइफ के बारे में पूरा।
अच्छा मूवी के लिए टिकट है बस वैसे।
मूवी नहीं, पूरा वाइल्ड लाइफ के बारे में पूरा म्यूजियम है। आप मतलब सब मिलेंगे वहाँ।
अच्छा, और वैसे अंदर नॉर्मल घूम सकते हैं क्या?
नॉर्मल अंदर बंद है।
नहीं नहीं, अंदर नहीं, इसके लिए ऑनलाइन बुकिंग होता है 45 दिन पहले, लेकिन ये आजकल बरसात में बंद रहता है।
अच्छा,
मानसून सत्र में बंद रहते हैं।
और ये क्या है अंदर वैसे है क्या?
ये 15 नवंबर को खुलेगा। ये सफारी पार्क है, ये सफारी होता है इसमें।
ये भी है।
अच्छा अच्छा, सफारी का ही है ये भी।
हाँ,
हाँ, सफारी पार्क है।
अच्छा सफारी का तो वैसे ये कौन सा गेट है फिर?
गेट सफारी का है, मेन गेट ढिकाला।
अच्छा ढिकाला गेट है, इसका नहीं दिखा रहा था सही, मेरे को वहाँ ढेला से मिला है कल।
अच्छा, ढेला झिन्ना ये खुले है।
हाँ, ये बंद है।
हाँ
ढिकाला का बंद है।
अच्छा, ये ढिकाला गेट है, ये बहुत फेमस है। एक तो गेट बिजरानी गेट करके था ढिकाला।
हाँ हाँ, ये और बिजरानी पहले ये बिजरानी।
तो फ्रेंड्स ये हमारी 2 टिकट है, 100 रुपीज़ पर टिकट है। और फ्रेंड्स यहाँ से ना ढिकाला गेट भी है, मतलब जो सबसे मेन गेट होते हैं बिजरानी एंड ढिकाला, तो वो अभी बंद रहते हैं, वो नवंबर में ओपन होते हैं। और जो थर्ड बेस्ट गेट है ढेला जोन, वहाँ से हम कल जाएंगे सफारी के लिए। ठीक है, वैसे बरसात में वही खुला रहता है तो क्या कर सकते हैं।
हम्म। हाँ, इसकी ऑनलाइन बुकिंग होती है और।
नहीं, वो ढेला जोन की भी ऑनलाइन बुकिंग थी।
हाँ, वही बता रही हूँ मैं।
हाँ एक्चुअली फ्रेंड्स बुकिंग से रिलेटेड भी हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन देंगे, सफारी से बुकिंग से रिलेटेड कि आप कैसे बुकिंग करवा सकते हैं। और बिलीव मी फ्रेंड्स, अगर आपने सही टाइम पे नहीं करवाई तो वो बहुत जल्दी फिल हो जाती है।
हाँ।
हमारा प्लान था हम 2 सफारी कर लें, लास्ट में हमारा मन आया लेकिन कुछ भी अवेलेबल नहीं मिला।
हाँ।
फिर सोचो अभी बिल्कुल ऑफ सीजन रहता है ये बरसात का टाइम, उसके बावजूद कुछ अवेलेबल नहीं। फ्रेंड्स यहाँ से हम ढिकाला जोन के लिए जीप सफारी के लिए जा सकते हैं। वैसे हमारा भी बहुत मन था लेकिन इस सीज़न में ओपन नहीं है। वैसे हमने सोचा है कि कभी ना कभी हम प्लान जरूर बनाएंगे।
Music of the flowing river Ramganga. Apart from tigers and elephants, the Corbett Tiger Reserve.
Friends, ये वैसे तो यहाँ पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन हमें ये इन्फॉर्मेशन मिली थी कुछ अलग लगी हमें, मतलब अलग नहीं, हम भी सुनते आए हैं। जैसे ये मादा तेंदुआ है, आप देख सकते हैं। मृत्यु की तिथि 6/12/1983 लिखा हुआ है यहाँ पर। ये मादा तेंदुआ सॉल्ट क्षेत्र में आदमखोर थी और उसने 6 बच्चों को मारा था, तो उसे गोली मार दी गई थी। ये रही वो मादा तेंदुआ जिसने 6 बच्चों को मारा था।
क्या हुआ? इसको क्या हुआ?
फ्रेंड्स, सामने हम दिख रहे हैं आपको, दिख रहा हूँ ना मैं? भालू।
भालू की आवाज़ इतनी कमज़ोर क्यों है?
फ्रेंड्स, ये है काला कटकटिया ब्लैक नेप्ड मोनार्च। <laughs> बढ़िया है फ्रेंड्स।
ये जो आप लोगों को आवाज़ सुनाई दे रही होगी ना, ये मतलब उस पक्षी की वैसी आवाज़ है।
फ्रेंड्स, इंग्लिश में बोलने में इतना मज़ा नहीं आता है, फील नहीं आता। तो ये है फ्रेंड्स काला तीतर, तीतर के आगे तीतर, तीतर के पीछे तीतर, तो बताओ कितने तीतर।
लो बताओ, उसका बजा ही नहीं।
हाँ अच्छा, इसको ट्राई करें, टोपीदार पीला, ये बज रहा है। तीतर बेचारा नहीं बज रहा, तीतर नाराज हो गया मुझसे।
लाइट एंड साउंड जो 3 मिनट का ना देखा क्या नहीं?
अच्छा नहीं देखा,
और वो जो वहाँ पे थिएटर बना है, वहाँ पे मूवी नहीं देख सकते?
चलो चलो वही तो है।
नहीं नहीं, वहाँ पे भी एक थिएटर बना हुआ है ना।
इधर खड़े हो जाओ ना, ये जहाँ जहाँ लाइट जलेगी ना एनिमल्स कॉल मूवमेंट करेंगे, ठीक है।
अच्छा ठीक है।
आर्टिफिशियल एनिमल्स है इसमें, लेफ्ट राइट और सामने देखो।
हाँ ये भी क्या है?
चलो।
तो फ्रेंड्स अगर आप गार्जिया देवी टेम्पल आते हो तो गार्जिया देवी टेम्पल से सिर्फ 15 मिनट का रास्ता है ये म्यूज़ियम। 100 रुपीज़ टिकट है फ्रेंड्स, हम आपको पहले ही बता देते हैं। लेकिन हाँ, पर पर्सन।
पर पर्सन।
लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर इतनी चीज़ें दिखाई जाती हैं कि 100 रुपीज़ वर्थ है।
हाँ
लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मतलब स्पेशल आप इतना दूर आओ सिर्फ म्यूज़ियम देखने के लिए, ऐसा भी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप टेम्पल आ ही रहे हो तो आप म्यूज़ियम ज़रूर आ सकते हो। मतलब एक बार के लिए तो आप ज़रूर इंजॉय कर सकते हो।
हाँ, प्लस वो आपके इंटरेस्ट के ऊपर भी है कि आपको इस तरीके के म्यूजियम देखने पसंद है या नहीं पसंद है।
हाँ फ्रेंड्स, बट यहाँ पर सिर्फ देखने की चीज़ें नहीं है, मतलब यहाँ पे इन्होंने हमें मूवीज़ भी दिखाई दो, 5-5 मिनट्स की थी, बिल्कुल अंधेरा था तो रिकॉर्डिंग तो नहीं हो पाई। ठीक है, मतलब एक बार के लायक आप ज़रूर आ सकते हो।
हाँ, मतलब मंदिर आओगे तो इस रास्ते पे आप म्यूजियम ज़रूर आ सकते हो, अदरवाइज स्पेशल तो मैं रिकमेंड नहीं करती कि स्पेशल आके आओ, है ना।
हाँ यस बिल्कुल। बट फ्रेंड्स I think अगर आप सिर्फ सफारी करने के लिए आ रहे हो तो वो I think it's not good. आप 2 दिन का अगर प्लान बना के आ रहे हो तो आप सफारी करोगे ही, साथ में फ्रेंड्स आप मंदिर और ये म्यूज़ियम का एक टूर बना सकते हो 3 to 4 hours का।
हाँ, कर सकते हो।
मतलब ये एक अच्छा टूर हो सकता है, हमें तो बहुत अच्छा लगा।
हाँ
मतलब म्यूज़ियम ठीक था लेकिन मंदिर तो हमें बहुत मज़ा आया, रिवर भी बहुत अच्छी थी वहाँ पर, व्यूज़ भी बहुत अच्छे थे।
हाँ हाँ। तो अब चलते हैं हम अपने होटल की तरफ और जाके चेक इन करते हैं हम।
तो फ्रेंड्स हम लोग वापस तो आ गए हैं और अभी ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है, मतलब हमें आने में बिल्कुल ज़्यादा टाइम लगा नहीं।
11:30 लगे, 11:30 बज गए अभी।
हाँ लगभग 11:30 11:45 हो रहे हैं।
हाँ
तो अब पता नहीं हमें चेक इन मिलता है कि नहीं मिलता, अभी रूम इनके खाली हुए हैं कि नहीं हुए हैं। वैसे ना मैंने 12 बजे सोचा था, लेकिन इनके यहाँ ना 1 बजे लिखा हुआ है, तो शायद और वेट ना करना पड़ जाए, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा नींद आ रही है। बस हमें ये है कि रूम मिले और हम जाके सो जाएं लंच करके।
हाँ, क्योंकि सुबह सुबह से उठे हुए हैं और घूम भी लिए काफ़ी, तो अब थोड़ी देर सो जाएंगे, फिर शाम को आराम से घूमेंगे।
यस <laughs> तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अंदर जाके।
तो फ्रेंड्स फाइनली हमें रूम मिल गया है 11:45 पे। तो फ्रेंड्स अब हम जा रहे हैं रूम के अंदर और अब हम फ्रेंड्स जाकर रेस्ट करने वाले हैं। तो हम आपसे मिलेंगे अब नेक्स्ट व्लॉग में, तो आप ज़रूर देखिए नेक्स्ट व्लॉग में हम आपको इस रिजॉर्ट का कंप्लीट रिव्यू देंगे। इस पूरे रिजॉर्ट को हम आपको शो करने वाले हैं नेक्स्ट व्लॉग में। फ्रेंड्स अभी एंट्री लेकर हमें समझ में आ रहा है कि ये बहुत अच्छा रिजॉर्ट है, बहुत अच्छा फील आ रहा है हमें, और I hope आप लोग भी बहुत अच्छा फील करेंगे नेक्स्ट व्लॉग में इस रिजॉर्ट के व्यूज़ देखकर।